हेलो दोस्तों, satya classes में आपका स्वागत है। आज हम जो UPSSSC PET का जो एग्ज़ाम हुआ है उसकी CUT OFF के बारे में बात करेंगे। और आज उसे लगभग 24 अगस्त को टेस्ट हुआ था और आज टाइम हो गया आपका 30 अगस्त हो गए, लगभग आपको 6 दिन हो गए। तो अभी तक जितना भी मैंने लोगों से बात की है, जो भी मेरे स्टूडेंट हैं या जो भी मतलब मेरे जानने वाले हैं, उन सबसे मैंने जो बात की है तो उसके आधार पर मैं आपकी CUT OFF एक अनुमानित बता सकता हूँ कि CUT OFF जो है कितनी जाएगी। तो इस बार CUT OFF जाने के ज़्यादा चांस तो है नहीं है कि बहुत ज़्यादा CUT OFF जाएगी लेखपाली के लिए। सेकंड जो पेपर होगा लेखपाली का होगा, उसके हिसाब से शायद 20 गुने लड़के भी बुलाए जाएँगे एग्जाम के लिए। तो इतनी हाई CUT OFF नहीं जानी है जितनी लोग बता रहे हैं। और इसके कई कारण हैं। पहला कारण तो ये है कि लॉकडाउन के कारण सभी कोचिंगें बंद थी, तो लोगों ने इतनी तैयारी नहीं कर पाई, ठीक है। और दूसरा कारण ये था कि एग्ज़ाम जो था फॉर्म भरने के तुरंत बाद हो गया, जल्दी हो गया। और ऑनलाइन क्लास देते हैं तो ऑनलाइन क्लास में एक तरीके से देखा जाए तो वो बात नहीं होती जो आपकी ऑफलाइन क्लास में होती। तो कोचिंग बंद थी, तैयारी लोगों की नहीं हो पाई थी, ठीक है ना। तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है कि CUT OFF कितना जाएगी कितना नहीं जाएगी। मैं आपको बिल्कुल सटीक बताऊँगा कि CUT OFF कितनी जा सकती है, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों से बात की थी। जैसे तुमने देखा होगा कि एग्जाम में जब पेपर दे के लोग बाहर निकलते हैं एग्जाम हॉल से, तब उनके क्वेश्चन बहुत ज़्यादा सही होते हैं। ये एक रियल फैक्ट है, ठीक है, ये सच्चाई है कि जब लोग बाहर निकलते हैं एग्जाम हॉल से तो बताते हैं कि हमारे 90 करके आए हैं, तो 90 करके तो आए हैं, ये बिल्कुल सही बात है, 90 किए होंगे या 80 किए होंगे, तो इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन सही कितने हैं, उसके अलावा फिर उसमें निगेटिव मार्क भी आपकी 1/4 की निगेटिव मार्किंग भी है, तो ये भी मायने रखता है, ठीक है ना। तो जब आते हैं तो तुमने देखा होगा जब क्लास से बाहर निकलते हैं तो हमारे के 90 सही हैं, फिर घर तक आते हैं तो फिर 80 सही हैं। फिर जब आपके यूट्यूब वगैरह पर जो आपकी आंसर की आती है उसमें लौट के वही 75 तक 70 तक हो जाते हैं। लेकिन जब ऑफिशियल आंसर की आती है तो उसमें वो सही एक डाटा निकलता है जो बहुत नीचे चला जाता है। क्योंकि अगर मान लो एक व्यक्ति ने 80 नंबर भी किए, मान लो कोई अगर 80 नंबर या 80 क्वेश्चन पुटअप करके आया है तो 80 में उसके अगर 20 भी गलत निकल गए, नॉर्मल है आपके 15-20 तो निकलते हैं, तो 20 क्वेश्चन भी गलत निकल जाते हैं, तो आपके कितने हो गए, यानी अगर 20 गलत है तो 60 बचे। अब एक अनुमान समझना, 60 अगर उसके क्वेश्चन है तो 60 में और 20 गलत निकले, और 20 में से अगर निगेटिव मार्क आपकी 1/4 की है तो कितना हो गया, चार पन्ने बीस, लगभग कितना आ गया, 55 आ गया, ठीक है। एवरेज मान लो कितना भी कोशिश करना फिर भी क्वेश्चन आपके गलत हो जाते हैं, कितना भी रोकना। चलो ठीक है 15 ही मान लेता हूँ, आपने पुटअप किए मान लो कि किसी ने 80 क्वेश्चन किए, ठीक है, 80 में से उसके 16 क्वेश्चन 15 क्वेश्चन गलत हैं, तो अभी आपके 4 क्वेश्चन, ये 15 तो ये गए ही गए, 16, उसके बाद 4 और गए तो भी कहाँ गए, तो भी आपका 55-60 के बीच में आ जाते हैं। तो ये कि मैं इक्वल बता रहा हूँ जो आपके अच्छे स्टूडेंट होते हैं, बाकी जो एवरेज है वो आपका 50 से नीचे भी चला जाएगा। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जो CUT OFF है मेरे हिसाब से, ठीक है ना, वो CUT OFF जो रहेगी वो मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि जनरल कट ऑफ जो है वो लगभग आपकी, यानी जनरल कट ऑफ जो है वो लगभग आपकी जा सकती है एक अनुमान के हिसाब से, ज़्यादा नहीं जाएगी, लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूँ कि जनरल आपकी लगभग जो कट ऑफ है वो साठ से ऊपर नहीं जाएगी, ठीक है। जनरल साठ से ऊपर जा ही नहीं सकती, कैसे भी नहीं जाएगी, ठीक है ना। और ओबीसी का जो एक अनुमान लगाया जा रहा है तो ओबीसी जो है वो लगभग आपका पचपन से, ठीक है, दो नंबर ऊपर दो नंबर नीचे जा सकती है, यानी पचास तक भी जा सकती है, मैं कह नहीं सकता हूँ, तो ये पचास से पचपन तक जा सकती है, ठीक है। जिसकी अभी फ़िलहाल में साठ अगर जनरल में निकलना है, और अगर दो तीन भी मतलब ऊपर नीचे हैं लेकिन ज़्यादा साठ से ऊपर नहीं जाएगी। तो ओबीसी आपका जिसके पचास और पचपन के बीच में निकल रहे हैं, ठीक है, पचास से पचपन के बीच में मिलना है, वो आपके एग्जाम मेंस एग्जाम में बैठेगा। उसके अलावा एससी की अगर बात करें तो एससी में लगभग ये कट ऑफ हो लगभग आपकी वही पचास से दो तीन नंबर नीचे या एक दो नंबर ऊपर रहेगी, मुश्किल से रहेगी तो। और एसटी की जो रहेगी वो लगभग आपकी पैंतालीस या चालीस के आसपास रहेगी, ठीक है। तो इतना मैं क्लियर कर रहा हूँ कि जो भी ये मतलब ये बिल्कुल डाटा क्लियर जो है, मतलब एक अनुमान लगाया जा रहा है, लेकिन फिर भी जिसके क्वेश्चन पचास सही हैं निगेटिव निकालने के बाद, ठीक है, वो आपका मेंस की तैयारी के लिए अभी से लग जाए, जो लेखपाल की तैयारी होगी, क्योंकि उसमें लगभग आपका वैकेंसी के बीस गुने लड़के लिए जाएंगे। अब वैकेंसी सात हज़ार आती हैं, चौदह हज़ार आती हैं, अगर सात हज़ार आती हैं तो आपका कितना हो गया, एक लाख चालीस हज़ार हो गया। अगर चौदह हज़ार आती हैं तो आपका ये बढ़ के बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। अब ये अनुमान तो वैकेंसी कितनी है तो उस पर डिपेंड करेगा, तो आप बिल्कुल तैयार, मतलब टेंशन ना लें। कट ऑफ आपकी लगभग बता रहा हूँ पचास और साठ के बीच में ही रहेगी, इतना मैं आपको क्लियर बता रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि मेरे भी जो कुछ लोग थे जानने पहचानने वाले, तो वो तब तक ही हम सही करके आए हैं कि हमारे अस्सी हैं, अब वो बता रहे हैं कि हमारे पचास हैं, कि बावन हैं, कि तिरपन हैं। और अच्छे स्टूडेंट, ऐसा बात, ऐसी बात नहीं है कि वो स्टूडेंट बिल्कुल ख़राब हैं, अच्छे स्टूडेंट की बात कर रहा हूँ, वो आपके पचास बावन पचास पचपन, किसी का पेपर ख़राब हो गया वो आपका अच्छे चालीस पैंतालीस, जो ज़्यादातर जो एवरेज भीड़ है वो आपकी चालीस से लेके पचास के बीच में बहुत सारे स्टूडेंट हैं। तो आप क्लियर कर लो कि जो कट ऑफ है वो आपकी साठ से ऊपर किसी भी हालत में नहीं जानी, ठीक है। ओबीसी की आपकी पचास पचपन चली जाएगी, थोड़ी कम भी चली जाए। तो ये मेरी आपकी कट ऑफ थी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।